Hello dear students, class eleventh chemistry का यूनिट नंबर टू का पार्ट थ्री आज हम करने जा रहे हैं, atomic structure lecture number three. आज इस लेक्चर में क्या क्या पढ़ने वाले हैं हम उन पे एक बार नज़र लगा लेते हैं। हम पढ़ने वाले हैं वेव नेचर ऑफ लाइट के बारे में, black body radiation के बारे में, Planck quantum theory में, और आपको प्रॉब्लम प्रैक्टिस जो एन सी ई आर टी में है वो आपको घर से करनी है, वो आपको मैं आज नहीं कराऊंगा प्रॉब्लम प्रैक्टिस। आपको ये करना है वेव नेचर, ब्लैक बॉडी और Planck quantum theory. तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज का lecture. Bohr Thomson model of atom आया, उसके बाद रदरफोर्ड मॉडल ऑफ एटम, उसके बाद बोहर मॉडल ऑफ एटम। तो इन मॉडल्स की, रदरफोर्ड और Thomson model of an atom की हमने लिमिटेशन डिस्कस कर ली थी बच्चों। बोहर मॉडल ऑफ एटम आने का कारण क्या था? कुछ डेवलपमेंट्स थे जो एक मेजर रोल कर रहे थे बोहर मॉडल ऑफ एटम के अंदर। पहला था dual nature of electromagnetic radiation, कि जो electromagnetic radiation होती है वो ड्यूल नेचर की होती है, वो पार्टिकल नेचर भी होती है और as well as wave in nature भी होती है। Experimental result regarding the atomic spectra which could be explained only using quantized energy level in atom. तो एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट्स जो एटॉमिक स्पेक्ट्रा से हमने निकाले वो एक्सप्लेन कर पाए by using the quantized energy level in atoms. तो ये टू डेवलपमेंट्स थे जो आपके पास मेजर रोल प्ले कर रहे थे। Wave nature of electromagnetic radiation, सबसे पहले एक वेव क्या होती है उसके बारे में जान लेते हैं। A wave can be described as a disturbance of that travel through a medium or space transporting, transporting energy from one location to other location. आपके पास क्या होता है बच्चों, ये जो आपको दिखाई दे रही है, जैसे पानी में आपने कोई स्टोन फेंका तो आपने वहाँ पे क्या क्रिएट किया बच्चों, डिस्टर्बेंस क्रिएट किया। क्या क्रिएट किया बच्चों वहाँ पे, डिस्टर्बेंस। और उस डिस्टर्बेंस के कारण आपके पास वहाँ पे इस तरह से ये वेव बनना क्या हो जाती है, स्टार्ट हो जाती है। उसमें क्या होता है कि जो यहाँ भी अगर कोई पार्टिकल है ना तो वो भी हिलेगा। हालांकि हमने स्टोन यहाँ पे डाला था, यहाँ हमने क्या डाला था, स्टोन डाला था, पर यहाँ पे जो पार्टिकल रखा हुआ है वो भी हिलेगा। इसका मतलब यहाँ तक उसकी एनर्जी क्या हुई है, ट्रांसफर हुई। बट वो जो है पार्टिकल है वो ऐसे ही ऑसिलेट कर रहा था, वो पार्टिकल चल के नहीं गया है, वो आगे वाले पार्टिकल को ट्रांसफ़र की एनर्जी, फिर आगे वाले पार्टिकल को एनर्जी ट्रांसफ़र की। इसका मतलब ट्रांसपोर्टिंग द एनर्जी क्या करता है बच्चों, एनर्जी को ट्रांसपोर्ट करता है एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन तक, उसी को हम क्या बोलते हैं बच्चों, वेव बोलते हैं। तो ये डेफिनेशन किसकी थी हमारे पास है, वेव की थी। कुछ वेव की प्रॉपर्टीज भी होती है, उसकी चर्चा करेंगे। और उससे पहले हम जान लेते हैं कि वेव कितने टाइप की होती है। वेव दो प्रकार की होती है बच्चों, mechanical wave and non mechanical wave. Waves कितने पार्ट में होती है बच्चों, mechanical wave and non mechanical wave. Wave की डिटेल आप इसी क्लास मतलब क्लास इलेवेंथ के अंदर फिजिक्स का लास्ट चैप्टर करेंगे वेव, तब आप डिटेल में आप जानोगे कि वेव क्या होती है। हम यहाँ पे ओनली बेसिक सा आइडिया ले रहे हैं ताकि हमारे Chemistry में आने वाले टॉपिक में हमारी थोड़ी समझ बनी रहे।
तो जान लेते हैं कि mechanical wave क्या होती है। Mechanical waves are those wave which require the medium to propagate. उसको प्रोपेगेट प्रोपेगेट करने के लिए मीडियम की रिक्वायरमेंट हो। जैसे अगर हम बोल रहे हैं और आप सुन रहे हो तो इसका मतलब क्या है कि हमारे पास एक मीडियम है एयर। अगर मान लो एक रूम को वैक्यूम बना दिया जाए, एक रूम को क्या बना दिया जाए बच्चों, वैक्यूम, बिल्कुल खाली कर दिया जाए वैक्यूम पंप लगाकर, और फिर उसके अंदर कुछ भी ना रहने दे, उसमें दो आदमी को खड़ा करके दो अगर पर्सन आपस में बात करने की कोशिश करे तो वो सुनाई नहीं देगा बच्चों, ठीक है। तो साउंड वेव कैसी है आपकी, mechanical wave, क्योंकि उसको प्रोपेगेट करने के लिए मीडियम चाहिए। इसी प्रकार ripples in water. Non mechanical wave which do not require the medium. These waves are those which does not require a medium to propagate are known as non-mechanical wave. और non mechanical wave में कौन सी होती है बच्चों, एक्सरे, लाइट, ये जो इंफ्रारेड, अल्ट्रावायलेट, रेडियो, माइक्रोवेव, ये सारी किसमें आती है बच्चों। कुल मिला के कहा जाए तो जो आपके पास एक वेव होती है बच्चों, electromagnetic wave. कौन सी वेव होती है बच्चों, electromagnetic wave. जो electromagnetic wave होती है वो सारी की सारी कैसी होती है आपकी, नॉन mechanical wave होती है। जितनी भी electromagnetic wave होती है वो कैसी होती है बच्चों, non mechanical wave होती है। और electromagnetic wave बनती कैसे बच्चों, व्हेन इलेक्ट्रिकली चार्ज पार्टिकल, आपको एक चार्ज पार्टिकल होना चाहिए, मूव्स अंडर एक्सेलरेशन, वो एक्सेलरेट भी करना चाहिए। चार्ज पार्टिकल अगर सीधा मूव करता है ना तो इलेक्ट्रिक करंट जनरेट होता है। क्या जनरेट होता है बच्चों, इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस होता है। बट अगर आपके पास वो एक्सेलरेट करें तो alternating electrical and magnetic field are produced and transmitted. These field are transmitted in the form of wave and these wave are known as electromagnetic wave. इसमें क्या करना है देखो बच्चों, प्रोपेगेट डायरेक्शन हमने रखी है, ये वाली जो डायरेक्शन है, ये वाली जो डायरेक्शन है ये आपकी एक्स डायरेक्शन है, ये प्रोपेगेशन की डायरेक्शन है। वाई एक्सिस के हमने क्या अलोंग के लिए हमने इलेक्ट्रिक फील्ड, और जेड एक्सिस के अलोंग के लिए हमने मैग्नेटिक फील्ड। तो मैग्नेटिक फील्ड को रेड कलर से रिप्रेजेंट किया गया है और इलेक्ट्रिक फील्ड को ब्लू कलर से रिप्रेजेंट किया गया है। दोनों ही प्रोपेगेट कहाँ कर रही है, एक्स डायरेक्शन में प्रोपेगेट कर रही है। दोनों ही कहाँ प्रोपेगेट कर रही है बच्चों, एक्स डायरेक्शन के अंदर क्या कर रही है, प्रोपेगेट कर रही है। Electrical component, magnetic component and direction of propagation of wave are are mutually perpendicular to each other. एक दूसरे के परपेंडिकुलर, डायरेक्शन ऑफ प्रोपेगेशन के भी परपेंडिकुलर, तीनों आपस में भी परपेंडिकुलर। तो इसीलिए बोला गया कि म्यूचुअली परपेंडिकुलर होगी। Electric field, magnetic field and direction of propagation सभी कैसी होगी आपके पास, परपेंडिकुलर टू ईच अदर। और उसमें अगर आपके इलेक्ट्रिक चार्ज पार्टिकल एक्सलेट करे तो क्या प्रोड्यूस होती है, electromagnetic wave. अब वेवलेंथ क्या होती है, आज जब वेव चलती है ना बच्चों तो ये जो अपर वाला पार्ट है ना ये कहलाता है क्रस्ट, और नीचे वाला जो पार्ट होता है वो क्या कहलाता है, ट्रफ। और अगर हम देखें distance between two Neighbouring crest and trough, दो क्रेस्ट के बीच की डिस्टेंस या दो ट्रफ के बीच की डिस्टेंस, अगर ये हम मेजर कर ले तो उसको हम क्या बोलेंगे बच्चों, वेवलेंथ बोलेंगे। क्या बोलेंगे, वेवलेंथ। इसकी अगर एसआई यूनिट की बात करें बच्चों तो इसकी एसआई यूनिट क्या होने वाली है, एसआई यूनिट होने वाली है मीटर। कौन सी यूनिट होगी बच्चों, एसआई यूनिट है मीटर ही होगी, ठीक है। Frequency, the number of waves which pass through a particular point in one second. जैसे मान लो मैंने यहाँ पे एक पॉइंट फिक्स कर लिया, ठीक है ना, इस पॉइंट से इधर कितने क्रेस्ट एंड ट्रफ गए, मान लो ट्वेंटी तो क्रेस्ट चले गए और ट्वेंटी क्या चले गए बच्चों, ट्रफ चले गए, तो मैं कहूँगा कि इसकी फ्रिक्वेंसी कितनी है, ट्वेंटी। क्यों? क्योंकि एक क्रेस्ट और एक ट्रफ को मिलाकर, एक क्रेस्ट और एक ट्रफ को मिलाकर क्या बनती है बच्चों, एक वेव बनती है। ट्वेंटी क्रेस्ट और ट्वेंटी ट्रफ होंगे तो ट्वेंटी वेव होगी। तो इसका मतलब इस पॉइंट से कितने वेव पास होगी, ट्वेंटी। जितनी नंबर ऑफ वेव पास होगी उसको हम क्या बोलेंगे, फ्रीक्वेंसी। इसकी ऐसा यूनिट क्या होती है, हर्ट्ज होती है। Speed, speed of light, speed में आप ये भी लिख सकते हो distance travelled by a wave in one second. क्या लिख सकते हो, distance travelled by a wave, wave के द्वारा कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की गई इन वन सेकेंड, एक सेकेंड के अंदर कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की गई, that is known as speed, ठीक है। और यहाँ पे एक रिलेशन है बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट है, C is equal to, C is equal to nu into lambda. क्या रहेगी बच्चों रिलेशन है, C is equal to nu into lambda. ये रिलेशन आपको ध्यान रखनी है, C is equal to nu into lambda. Nu is the frequency, lambda is wavelength and C is the velocity of light. अगर यहाँ से मैं फ्रीक्वेंसी निकाल लूँ तो फ्रीक्वेंसी है न्यू is equal to क्या हो जाएगा, सी अपॉन लैम्डा। और न्यू इज इक्वल टू क्या लिखता हूँ, सी इंटू न्यू बार। अब ये न्यू बार क्या है बच्चों, न्यू बार होता है वेव नंबर। क्या होता है बच्चों, वेव नंबर। और वेव नंबर क्या होता है, it is the reciprocal of wavelength. Wave number क्या होता है, रेसिप्रोकल ऑफ वेवलेंथ। तो न्यू बार वेवलेंथ का अगर रेसिप्रोकल कर दिया यानी वन बाई वेवलेंथ क्या कहलाएगा आपके पास है, वेव नंबर कहलाएगा, ठीक है। एक होता है एम्पलीट्यूड। क्या होता है बच्चों, एम्पलीट्यूड, हाइट ऑफ क्रेस्ट और डेप्थ ऑफ ट्रफ। आप लिख सकते हो maximum, maximum height of crest and maximum depth of trough. यहाँ भी क्या लगा लेना, maximum, maximum height of the crest and maximum depth of the trough are known as amplitude. Wave number आपने बता दिया, ठीक है। तो ये जो आपका हायर एम, जो होगा हाईएस्ट क्रेस्ट की जो हाइट होगी वो आपका एम्पलीट्यूड कहलाएगा, ठीक है। तो अगर मान लो मैं इस तरह से बनाता हूँ, एक वेव ये बनाई है, एक वेव ये बनाई है, तो जो बाद में वेव बनाई ये वाली वेव, इसका एम्पलीट्यूड क्या होगा आपके पास, इसका एम्पलीट्यूड लो होगा, जबकि इसका एम्पलीट्यूड क्या होगा बच्चों, हाई होगा। इसका एम्पलीट्यूड क्या होगा, हाई होगा, ठीक है। कर लोगे।
इसके बाद जो हमारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं उनको हमने अरेंज कर दिया है एक ऑर्डर के अंदर, उसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम। क्या होता है बच्चों? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम। बहुत बार डेफिनेशन आ चुकी है एग्जाम में। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम क्या होता है? It is the series in which various electromagnetic waves are arranged in increasing order of their wavelength and decreasing order of their frequency are known as electromagnetic spectrum. आई बात समझे? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम क्या होता है बच्चों? एक हमने जितनी भी वेव आपके पास एक्सरे है, अल्फा रे है, इंफ्रारेड है, माइक्रोवेव है, एफएम है, एएम है, उन सभी वेव को अरेंज कर दिया एक ऑर्डर के अंदर। और ऑर्डर क्या रखा हमने कि वेवलेंथ तो डिक्रीज होती जाएगी, वेवलेंथ तो इंक्रीज होती जाएगी और फ्रीक्वेंसी क्या होती जाएगी, decrease. Electromagnetic spectrum are the arrangement, the series in which various electromagnetic waves are arranged in increasing order of their wavelength and decreasing order of their frequency. और ये जो है वो ten raised to power minus sixteen metre से लेकर ten raised to power eight metre तक है। और इसमें जो हमें लाइट दिखाई देती है विजिबल रीजन, वो हमारा फोर हंड्रेड नैनोमीटर से सेवन फिफ्टी नैनोमीटर तक है। कहाँ तक है बच्चों? फोर हंड्रेड से लेकर सेवन फिफ्टी नैनोमीटर तक है। ठीक है। Particle nature of electromagnetic radiation, इसमें कुछ फिनोमिना है, ये भी आप प्लस टू में पढ़ोगे। Such a diffraction interference can be explained only by the wave nature of electromagnetic wave. ठीक है, आपके पास क्या था कि अगर क्रेस्ट के ऊपर क्रेस्ट आ जाए, दो वेव का सुपर इम्पोज कराएँगे, क्रेस्ट के ऊपर क्रेस्ट, ट्रफ के नीचे ट्रफ आए, तो उसका एम्पलीट्यूड बढ़ के मिलता है बच्चों। क्या मिलता है? बढ़ा हुआ मिलता है। जबकि अगर एक वेव का क्रेस्ट दूसरे वेव का ट्रफ आ जाए तो वो एक दूसरे को खत्म कर देंगे, बिल्कुल एक स्ट्रेट लाइन आ जाएगी। ठीक है, डायरेक्ट पॉइंट आता है। जबकि कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के अंदर आपके पास कैसा आता है, ब्राइट पॉइंट आता है। ये दो फिनोमिना ऐसे थे जो आपको ये प्रूव करते हैं कि आपके पास लाइट कैसी है, वेव इन नेचर है। वेव नेचर और क्लासिकल फिजिक्स फेल क्यों हो गई? Nature of emission of radiation from hot body, किसी बॉडी को गर्म कर दिया तो उससे रेडिएशन निकलती है। देखा होगा आपने ना, कोई बॉडी लोहे को गर्म कर दिया तो वहां से भी रेडिएशन निकलती है। तो ऐसा क्यों होता है वो एक्सप्लेन नहीं कर पाई। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को एक्सप्लेन, एक्सप्लेन नहीं कर पाया। Variation of heat capacity of solid as a function of temperature और लाइन स्पेक्ट्रम ऑफ हाइड्रोजन, इसके कारण जो आपका वेव नेचर और जो क्लासिकल फिजिक्स है वो आपके पास क्या हो गया, इनको एक्सप्लेन करने में फेल हो गया। अब black body radiation क्या होती है? ब्लैक कोई कलर नहीं होता है बच्चों। अब कोई, आपको ऑब्जेक्ट रेड क्यों दिखाई दे रहा है? क्योंकि जब उसमें जो विजिबल लाइट उसके ऊपर इंसिडेंट हो रही है और उसमें जो आपका विबग्योर है, जो सेवन कलर है, उनमें से सिर्फ वो रेड लाइट को क्या कर रहा है, रिफ्लेक्ट कर रहा है, बाकी सभी वेवलेंथ ऑफ लाइट को क्या कर रहा है, वो ऑब्जर्व कर रहा है। इसी प्रकार ब्लैक कब दिखाई देता है, जब वो सभी वेवलेंथ ऑफ लाइट को क्या कर ले, ऑब्जर्व कर ले। तो ब्लैक कोई कलर नहीं है बच्चों। अगर कोई ऑब्जेक्ट सभी वेवलेंथ ऑफ लाइट को ऑब्जर्व कर ले तो वो ब्लैक दिखाई An object emit electromagnetic radiation over a wide range of wavelength when heated. जब हम हीटेड करते हैं, किसी ऑब्जेक्ट को हीट करते हैं, तो उससे क्या इमिट होती है बच्चों? electromagnetic radiation एक वाइड रेंज की। The ideal body which emit and absorb all frequency of light, जो सभी फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट, सभी वेवलेंथ ऑफ लाइट को अब्जॉर्ब कर ले और वो इमिट भी कर दे, उस बॉडी को हम क्या बोलते हैं? Black body. और जो रेडिएशन इमिट होती है इस ब्लैक बॉडी के द्वारा, that is known as black body radiation. Classical theory के हिसाब से तो अगर ग्राफ देखें तो बिल्कुल ऐसा आ रहा था जो आपका इन्फिनिटी दे रहा था। इसमें अलग अलग टेम्परेचर पर अलग अलग पीक आ रहा है। अगर आप 5000 केल्विन पे कराते हो तो ये ग्राफ आता है, और अगर 4000 पे कराते हो तो ये आता है, 3000 पे कराते हो तो ये आता है, ठीक है। इसी प्रकार इधर भी आप डायग्राम में देख सकते हो, यानी अलग अलग टेम्परेचर पर अलग अलग आपके पास वेवलेंथ इमिट होती है, एक रेंज बनती है, ठीक है। Black body is an object capable of emitting and absorbing all wavelength of radiation uniformly. Black body radiation has every wavelength in it, but intensity of different wavelength are different. सभी इसमें वेवलेंथ होती है क्योंकि सभी को ऑब्जॉर्ब कर लिया है, बट उनकी इंटेंसिटी क्या होती है, अलग अलग होती है। जैसे हमने देखा पीछे वाले ग्राफ के अंदर, इसमें इंटेंसिटी किसी अल्ट्रावायलेट विजिबल की है, इधर इंफ्रारेड आ जाएगी, तो जैसे जैसे टेम्परेचर कम करते जाओगे वैसे वैसे बस इंटेंसिटी क्या होती जाएगी, चेंज होती जाएगी। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। Classical view was quite successful at low frequency but failed badly at high frequency as it approached infinity. क्योंकि मैंने आपको ग्राफ बताया, इस ग्राफ के अंदर क्लासिकल है वो यहाँ तक तो ठीक था, और उसके बाद वो कहाँ पे जा रहा है, ऊपर जा रहा है, यानी इन्फिनिटी तक जा रहा है, यहाँ तक तो ठीक था, उसके बाद वो तो कहाँ चला गया, इन्फिनिटी को अप्रोच करने लग गया, तो यहाँ पे वो क्या हो गया, पास है, फेल हो गया। ये मैक्स प्लैंक की एक स्टेटमेंट है, पढ़ने में और बहुत अच्छी है, इसका अर्थ अगर आप निकाल के देखो तो, ठीक है। नेक्स्ट है Planck quantum theory. Planck suggested that atom and molecule could emit or absorb energy only in discrete quantity and not in a continuous matter. ऐसा नहीं है कि किसी से मतलब आपके पास है एनर्जी ऑब्जॉर्ब कर रहा है या एनर्जी इमिट कर रहा है, वो कंटिन्यूसली नहीं करता, वो एक पैकेट की फॉर्म में एक डिस्क्रीट कर रहा है, जैसे दो फिर फोर फिर सिक्स फिर एट फिर टेन, या तो टू टू का पैकेज बन जाएगा, फोर फोर का पैकेज बन जाएगा, फिर सिक्स सिक्स का पैकेज बन जाएगा, इस तरह से कुछ एक पैकेज बन जाता है, ठीक है। उसी को हम क्या बोलते हैं, quantum. Small quantity of energy that can be emitted or absorbed in the form of electromagnetic radiation. जो सॉरी उसको तो बोलते हैं क्वांटा, और क्वांटम किसको बोलते हैं, जो स्मॉलेस्ट क्वांटिटी होती है एनर्जी की, that can be emitted और absorb in the form of electromagnetic radiation. Electromagnetic radiation की फॉर्म में छोटी से छोटी क्वांटिटी जो एनर्जी की इमिट कर सकते हैं, अब्जॉर्ब कर सकते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, क्वांटिटी बोलते हैं। और इन्होंने ये बोला, नेक्स्ट पॉसिबिलिटी ये कहते हैं कि एनर्जी, एनर्जी रिलीज और absorb is directly proportional to frequency. Energy किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है बच्चों? फ्रीक्वेंसी, यानी ई प्रोपोर्शनल का साइन लगा के लगा देंगे न्यू। प्रोपोर्शनल का साइन आएँगे तो यहाँ पे क्या लगा देंगे? एच, और H is the Planck constant, H is the Planck constant, ठीक है। और एच की वैल्यू कितनी होती है? Six point six two six into ten is to power minus thirty four joule second, ठीक है। और यहाँ पे आपने जो रिलेशन बताई थी मैंने C is equal to nu into lambda, वो आप यहाँ पे पुट कर सकते हो। तो न्यू आ जाएगा सी अपॉन में लेमडा, तो आपके पास E is equal to H C upon में लेमडा, ठीक है। तो एक क्वांटा की एनर्जी कितनी होगी आपके पास? E is equal to H nu, sorry E is equal to H nu, और एन की कितनी हो जाएगी? तो आप आगे क्या लगा दोगे? एन से मल्टीप्लाई कर दोगे। तो यहाँ से एक इंपॉर्टेंट रिलेशन आपको यही ध्यान रखनी है बच्चों कि जो एनर्जी है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके? फ्रीक्वेंसी के। ये किसने बताया? प्लैंक ने बताया। एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट क्या होता है? एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट क्या होता है? ये भी एक यूनिट है एनर्जी की। Energy gain by an electron when it is accelerated from rest through a potential difference one volt, ठीक है। मान लीजिए हमने पोटेंशियल डिफरेंस देखो, एक तरफ माइनस एक तरफ प्लस, ये कितना लगा दिया हमने? वन वोल्ट लगा दिया। तो एक इलेक्ट्रॉन के द्वारा कितनी एनर्जी गेन की जाती है जब एक वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस लगाने के बाद जो एक्सेलरेट करता है, वो वैल्यू क्या कहलाती है? Electron volt. क्या करना है आपको, एक इलेक्ट्रॉन रखना है और उसके अक्रॉस कितना पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई कर देना है? वन वोल्ट। तब जो आपका जो इलेक्ट्रॉन है वो पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करने से एक्सेलरेट करेगा। क्या करेगा बच्चों? एक्सेलरेट करेगा। जब वो एक्सेलरेट करेगा तो उसके पास एनर्जी क्या होगी? गेन होगी। तो उस इलेक्ट्रॉन के द्वारा कितनी एनर्जी गेन की जाती है, that is known as electron volt. और वो वैल्यू कितनी होती है बच्चों? One electron volt is equal to one point six into ten power minus nineteen coulomb into one volt. क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है? One point six into ten minus nineteen, और वी कितना लगाया हमने? वन वोल्ट। क्योंकि वर्क डन किसके होता है? टेंथ में क्या रिलेशन थी बच्चों? V is equal to W upon में क्यू। तो जितना वर्क होगा वही तो एनर्जी गेन होगी। तो वर्क डन क्या है? Q into V, Q is the charge, V the potential difference. तो चार्ज तो मैंने लिख दिया one point six into ten power minus nineteen, V लगा दिया हमने वन वोल्ट, तो हमारे पास वैल्यू कितनी आ गई? One point six into ten power minus nineteen. और वर्क डन की यूनिट क्या होती है बच्चों? जूल। क्या यूनिट होती है? जूल, ठीक है। तो फोर इलेक्ट्रॉन वोल्ट की कितनी हो जाएगी? फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो आज के लिए इतना ही बच्चों, ये थोड़ा सा आपका बेसिक सा लेक्चर था, तो आप इसको पढ़ना समझना ताकि हम आगे आने वाले टॉपिक को आसानी से डिस्कस कर पाए। थैंक यू बच्चों।